नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं। एक क्वेश्चन हम इस वीडियो में करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में मान लो आपका पूरा चैप्टर ही कवर हो जाता है। चैप्टर का नाम क्या है? भारत की विदेश नीति। इस क्वेश्चन में हमें सारी भारत की विदेश नीति की बातें पता चल जाएंगी। अगर किसी बच्चे ने चैप्टर वाली वीडियोस नहीं देखी है तो पहले आप उन वीडियोस को देख लो, मैंने आपको सारे टॉपिक वहाँ पे पढ़ा रखे हैं। पहले आप वो वीडियोस देखो, उसके बाद आप क्वेश्चन आंसर्स करो। देखो क्वेश्चन है हमारा, पंडित नेहरू की विदेश नीति की विशेषताएं लिखें। अब पंडित नेहरू कह लो या आप भारत कह लो, किसी तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। पंडित नेहरू हमारे पहले प्रधानमंत्री हैं, उन्हीं की विदेश नीति भारत की विदेश नीति थी। तो पंडित नेहरू की पूछें या भारत की पूछें, एक ही बात है। तो भारत की विदेश नीति की विशेषताएं लिखें। भारतीय विदेश नीति के निर्माता भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू माने जाते हैं, क्योंकि उन्होंने ही बहुत सारी चीज़ें डिज़ाइन की थी भारतीय विदेश नीति में। स्वतंत्रता के पश्चात स्वतंत्रता के पश्चात उन्होंने भारतीय विदेश नीति में जिन तत्वों का समावेश किया वे आज भी विद्यमान हैं, यानी जो जो चीज़ें उन्होंने ऐड की वो आज तक हमारी चली हुई हैं। पहला, गुट निरपेक्षता। गुट निरपेक्षता का मतलब है किसी भी गुट में शामिल ना होना। जब हम आज़ाद हुए तो कोल्ड वॉर चला हुआ था। भारत ने ना तो अमेरिका का सपोर्ट किया और ना ही उसने सोवियत रूस का सपोर्ट किया। उसने अपनी एक अलग ही नीति चलाई, सभी उन देशों को अपने साथ मिलाया जो जो नए नए आज़ाद हुए थे और जो कि शीत युद्ध जैसी लड़ाई से दूर रहना चाहते थे। उन सभी ने मिलकर अपने विकास करने के लिए, अपनी आज़ादी को बनाने के लिए गुट निरपेक्षता की नीति चलाई। ठीक है, नहीं वो किसी भी गुट में शामिल नहीं हुए और आज तक भारत किसी भी सैन्य संगठन में शामिल नहीं हुआ है, तो उनकी विदेश नीति आज तक हम फॉलो करते हैं। भारत की विदेश नीति की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता गुट निरपेक्षता है। भारत एक गुटनिरपेक्ष देश है और इसकी विदेश नीति भी गुटनिरपेक्षता पर आधारित है, यानी कि भारत में हर एक चीज़ किस चीज़ पर चलती है, गुटनिरपेक्षता पर। पंडित नेहरू ने कहा था, जहाँ तक संभव हो हम इन शक्ति गुटों से अलग रहना चाहते हैं। जब जितना भी ज़रूरी हो हम इन दोनों ग्रुप से दूर रहेंगे, जिनके कारण पहले भी महायुद्ध हुए हैं और भविष्य में भी हो सकते हैं। यानी जो बड़ी बड़ी पावर हैं इनसे हम हमेशा दूर रहेंगे, इनसे ज़्यादा हम दोस्ती नहीं बनाएंगे, इनके सैनिक गुटों में नहीं मिलेंगे, क्योंकि इनकी वजह से पहले भी महायुद्ध हुए हैं, यानी वर्ल्ड वॉर्स हुए हैं और आगे भी हो सकते हैं। हमें इन चीज़ों में नहीं पड़ना है, हमें तो अपने देश का विकास करना है। गुट निरपेक्षता का अर्थ है अपनी स्वतंत्र नीति, यानी गुट निरपेक्षता का मतलब क्या है, इसमें हम आज़ाद होकर अपने निर्णय ले सकते हैं। जनता सरकार ने मार्च 1977 में सत्ता में आने पर गुट निरपेक्षता की नीति पर बल दिया। तो कांग्रेस थी, उसकी तो मेन नीति है ही ये। 1977 में कांग्रेस की सरकार नहीं रही थी, जनता पार्टी की सरकार आई थी, उसने भी गुटनिरपेक्षता की नीति पर बल दिया। श्रीमती इंदिरा गांधी और उसके बाद राजीव गांधी की सरकार ने भी गुटनिरपेक्षता की नीति का अनुसरण किया।
आजकल भारतीय जनता पार्टी भी गुटनिरपेक्षता की नीति का अनुसरण कर रही है, यानी कि नेहरू के टाइम से लेकर आज मोदी के टाइम तक भारत गुटनिरपेक्षता को फॉलो करता है। वो किसी भी गुट में शामिल नहीं होता, कभी भी लड़ाई झगड़ों में शामिल नहीं होता। दूसरा पॉइंट, सबसे मेन बात क्या हुई अब तक, नॉन अलाइनमेंट या गुटनिरपेक्ष आंदोलन। ये है भारत की विदेश नीति की सबसे मेन बात। आपको इस क्वेश्चन में ब्लैक बोल्ड कलर से जो भी ये लाइन लिखी हुई है, इनको आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लो और अच्छे से याद कर लो। पूरा क्वेश्चन आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन को अच्छे से समझ लो, मेन मेन बातों को याद रखो और हेडिंग्स को याद कर लो। हेडिंग ज़रूर आपको याद करनी होती है। मैं जब आपको चैप्टर पढ़ाता हूँ, मैं आपको तब भी हेडिंग बताता हूँ, तो हेडिंग को आप ज़रूर नोट डाउन किया करो और हेडिंग्स को याद किया करो। अगर आपको क्वेश्चन की हेडिंग याद होंगी तो आप अपने आप ही आगे एक्सप्लेन कर दोगे। तो पहली हेडिंग बनेगी आपकी गुट निरपेक्षता, नॉन अलाइनमेंट। दूसरी हेडिंग, भारत की विदेश नीति का दूसरा सबसे मेन फीचर, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का विरोध। साम्राज्यवाद का मतलब है जब कोई देश आसपास के छोटे देशों पर कब्जा करता है या अपने सीमाओं को बढ़ाता है, और उपनिवेशवाद का मतलब है छोटे देशों पर कब्जा करना। तो इन दोनों ही चीज़ों का भारत ने विरोध किया है। भारत स्वयं ब्रिटिश साम्राज्यवाद का शिकार रहा, जिस कारण भारत ने सदैव साम्राज्यवाद तथा उपनिवेशवाद का विरोध किया। भारत तो खुद ही गुलाम रहा था अंग्रेजों का, इसीलिए शुरू से ही भारत के दिमाग में ये था कि हम जब आज़ाद होंगे तो हम सबसे मेन अपनी बात यही रखेंगे कि साम्राज्यवाद ख़त्म होना चाहिए, और भारत ने इस बात को फॉलो किया भी। भारत साम्राज्यवाद को विश्व शांति का शत्रु मानता है, यानी कि दुश्मन मानता है उसे कि विश्व शांति के लिए खतरा साम्राज्यवाद, और ये बात बिल्कुल सही भी है। साम्राज्यवाद की वजह से क्या होते हैं, युद्ध होते हैं। इसीलिए भारत के नेताओं ने समय-समय पर दूसरे देशों में जाकर व संयुक्त राष्ट्र संघ में भाषण देकर दूसरे देशों की समस्याओं को सुलझाने के साथ-साथ गुलाम देशों को साम्राज्यवादी देशों से मुक्त कराने का प्रयत्न किया है। जैसे कि अफ्रीका के बहुत सारे देश थे, उनको हमेशा ही आज़ाद कराने की बात भारत ने की है, और गुटनिरपेक्ष आंदोलन का मेन उद्देश्य ही यही था कि सभी देशों की आज़ादी बरकरार रखी जा सके। भारत ने सभी गुलाम देशों में चल रहे राष्ट्रीय आंदोलनों का समर्थन किया और जब भी साम्राज्यवाद ने अपने पैर जमाने का प्रयास किया तभी भारत ने उसका विरोध किया। जिस भी बड़े देश ने, जिस भी महाशक्ति ने कभी भी कहीं पे दिक्कत की, कभी भी अपना कब्जा करना चाहा, तो भारत ने हमेशा उस चीज़ का विरोध किया है। इंडोनेशिया को स्वतंत्र कराने में भारत ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। ठीक है, इंडोनेशिया जो कि गुलाम हुआ करता था विदेशियों का ही, उसको भी स्वतंत्र कराया भारत ने, उसकी हेल्प की। ऐसे ही बांग्लादेश को भी भारत ने आज़ाद कराया उन्नीस सौ इकहत्तर में। ठीक है, तो भारत ने हमेशा ही आज़ादी की बात की है और दूसरे देशों को फुल सपोर्ट किया है। कोई भी अगर किसी का गुलाम है तो उस चीज़ का उसने विरोध किया है।
भारत के प्रयत्नों के फलस्वरूप ही अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में नामीबिया को स्वतंत्रता मिली। तो दक्षिण अफ्रीका के ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनको भारत की हेल्प से आज़ादी मिली है। तो नामीबिया का एग्जाम्पल भी आप याद रखना कि नामीबिया को भी भारत की वजह से स्वतंत्रता मिली। तो आप हेडिंग याद रखो और जो ये मेन मेन एग्जाम्पल आते हैं इनको याद रखो। जैसे कि आपको यहाँ से एक तो हेडिंग याद रखनी है साम्राज्यवादी तथा उपनिवेशवाद का विरोध, और दो नाम याद रखने हैं कि इंडोनेशिया को आज़ाद कराने में और उन्नीस सौ तिरानवे में नामीबिया को आज़ाद कराने में भारत का रोल रहा है। इसके साथ साथ आप बांग्लादेश का एग्जाम्पल भी याद रख लेना। थर्ड पॉइंट, जाति रंग एवं भेदभाव की नीति का विरोध। हमेशा ही भारत ने जाति पाति, रंग भेद, भेदभाव इन चीज़ों का विरोध किया है। ये भारत की विदेश नीति के मेन पहलू हैं या मेन पॉइंट्स हैं। भारत की विदेश नीति का एक अन्य मूल सिद्धांत यह है कि भारत ने जाति, रंग, भेदभाव की नीति के विरुद्ध सदैव आवाज़ उठाई है। भारत शुरू से ही जाति पाति के बंधन को समाप्त करने के पक्ष में रहा है और उसने अपनी विदेश नीति द्वारा समय-समय पर ऐसे प्रयत्न किए हैं जिनसे इस नीति को विश्व में समाप्त कर सके। हमेशा ही उसने प्रयास किए हैं इन चीज़ों को ख़त्म करने के। फोर्थ पॉइंट, अन्य देशों के साथ मित्रतापूर्वक संबंध, यानी कि बहुत अच्छे से दोस्ती बना के रखना दूसरे देशों के साथ, ये भी हमारी विदेश नीति का सबसे मेन पॉइंट है। भारत की विदेश नीति की एक अन्य विशेषता यह है कि भारत विश्व के अन्य देशों से अच्छे संबंध बनाने के लिए सदैव तैयार रहता है। भारत के हमेशा ही पूरी दुनिया के साथ अच्छे रिलेशन रहे हैं। भारत ने न केवल मित्रतापूर्ण संबंध एशिया के देशों से ही बढ़ाए, बल्कि उसने विश्व के अन्य देशों से भी संबंध बनाए हैं। ठीक है, उसने पूरी दुनिया से अच्छे रिलेशन बनाए हैं। अब देखो आप फिफ्थ पॉइंट, एशिया अफ्रीका देशों का संगठन। तो एफ्रो एशियन यूनिटी बनाने का काम भी भारत ने किया है। एशिया के देशों को और अफ्रीका के देशों को एक साथ लाने का काम पंडित जवाहरलाल नेहरू का ही था, जब उन्होंने 1955 में बांडुंग नाम की जगह पर एक सम्मेलन बुलाया था। और 1961 में जो नॉन अलाइन मूवमेंट चलाई है उसमें भी सबसे मेन रोल भारत और युगोस्लाविया का ही रहा था। तो भारत ने हमेशा ही क्या किया है, गरीब देशों को सपोर्ट किया है और एशिया के देशों को और अफ्रीका के देशों को एक साथ वो लेकर आए हैं। भारत ने पारस्परिक आर्थिक तथा राजनीतिक संबंधों को मजबूत बनाने के लिए एशिया और अफ्रीका के देशों को संगठित करने का प्रयास किया है। भारत का विचार है कि देश संगठित होकर उपनिवेशवाद का अच्छी तरह से विरोध कर सकेंगे तथा अन्य एशियाई और अफ्रीकी देशों की स्वतंत्रता के लिए वातावरण उत्पन्न कर सकेंगे। यानी कि सारे अगर इकट्ठे हो जाएंगे हम, तो हम जो बड़ी-बड़ी ताकत हैं जैसे कि ब्रिटेन हुआ, यूरोप के देश हुए, अमेरिका हुआ, इनका हम विरोध कर सकेंगे और जो ये साम्राज्यवाद को फैलाते हैं इस चीज़ से लड़ सकेंगे एक साथ मिलकर। भारत ने इन देशों को गुटनिरपेक्षता का रास्ता दिखाया तथा अनेक देशों ने गुटनिरपेक्षता की नीति का अनुसरण किया और इस प्रकार गुटनिरपेक्ष देशों का एक गुट बन गया। ठीक है, तो भारत की ही पहल थी कि सभी को हम एक साथ लेकर चलेंगे, जो जो भी गुलाम देश हैं, गरीब देश हैं, उन सब की हितों की हम बात करेंगे।
24 मई उन्नीस सौ चौरानवे को दक्षिण अफ्रीका गुटनिरपेक्ष देशों के आंदोलन का 110वां सदस्य बन गया। आज के टाइम पे जो है बहुत सारे देश गुटनिरपेक्ष आंदोलन को सपोर्ट करते हैं और उन्नीस सौ चौरानवे में जो साउथ अफ्रीका है वो भी हमारे इस आंदोलन में शामिल हुआ है और गुटनिरपेक्ष देशों का वो मेंबर बना है। सिक्स्थ पॉइंट, संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांतों को महत्व देना। भारत ने हमेशा ही शांति की बात करी है तो हमेशा ही यूएनओ को भी सपोर्ट किया है। यूएनओ का काम क्या है? पूरी दुनिया में शांति बनाना। तो भारत की विदेश नीति में यूएनओ को सपोर्ट करने की बात भी सबसे मेन है। भारत की विदेश नीति में संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांतों को भी महत्व दिया गया है और भारत द्वारा सदा ही यह प्रयास किया गया है कि वह विश्व शांति स्थापित करने के लिए युद्धों को रोके, यानी युद्ध को वो रोके और वर्ल्ड पीस बनाए। भारत ने हमेशा ही संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांतों का पालन किया और किसी देश पर हमला नहीं किया। भारत शांति का पुजारी है, तो हमेशा यूएनओ का सपोर्ट किया है भारत ने। अगला पॉइंट है राष्ट्रमंडल की सदस्यता। मेंबरशिप ली है भारत ने कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की, ठीक है, यानी जो ग्रुप है इसमें हमेशा भारत रहा है जब भी विश्व शांति की बात आती है, ठीक है, और बड़े-बड़े संगठनों की बात आती है तो भारत ने हमेशा ही हर चीज़ में अपना पूरा योगदान दिया है। भारत की विदेश नीति की एक महत्वपूर्ण विशेषता राष्ट्रमंडल की सदस्यता रही है, ठीक है। जो भारत राष्ट्रमंडल देशों का मेंबर बना है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है भारत के लिए। राष्ट्रमंडल की सदस्यता ने भारत को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अधिक प्रभावशाली भूमिका अदा करने का योग्य बनाया है। राष्ट्रमंडल की सदस्यता प्राप्त करने का मतलब ये है कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उन देशों में भारत का प्रभाव है, वहाँ से उसने दोस्ती की है, उसने उन लोगों से अच्छे से दोस्ती बना के रखी है। जैसे आप देख सकते हो अब भी भारत ने फ्रांस से राफेल जो प्लेन है वो ख़रीदे हैं, ठीक है। तो इन देशों से भी भारत ने हमेशा अच्छे रिलेशन रखे हैं। तो भारतीय विदेश नीति में सबके साथ अच्छे रिलेशन रखने की बात है। एट्थ पॉइंट देखो, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भारत तटस्थ नहीं है। अब तटस्थ का मतलब आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब होता है कि ऐसी चीज़ जो कभी भी रिएक्ट ही ना करे वो तटस्थ होती है, ना तो वो पक्ष में बोले ना वो विपक्ष में बोले। जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत ने कौन सी नीति अपनाई थी? गुट निरपेक्षता की। तो इससे क्या हुआ, बहुत सारे देशों ने भारत पर यह आरोप लगाया कि भारत जो है वो युद्ध करने से डरता है, ठीक है, इसीलिए उसने कौन सी नीति अपना ली, ये डरपोक वाली नीति अपना ली, तटस्थता की नीति अपना ली। पर भारत ने बहुत बारी चीज़ साबित कर दी कि भारत ना तो युद्ध से डरता है और ना ही उसकी विदेश नीति तटस्थता की नीति है, क्योंकि भारत ने पैंसठ में भी लड़ाई लड़ी, इकहत्तर में भी लड़ाई लड़ी, दोनों लड़ाई में पाकिस्तान को हराया। उसके अलावा जब भी किसी महाशक्ति ने, जैसे कि अमेरिका हो चाहे उसमें, चाहे रशिया हो उसमें, जब भी किसी महाशक्ति ने गलत किया है तो हमेशा इंडिया ने उसका विरोध किया है। जैसे जब अफगानिस्तान पर रूस ने अटैक किया था तो उस बात का विरोध भी भारत ने किया था।
उसके अलावा अफ्रीकन जो देश है उनको आज़ादी दिलवाई है इन बड़ी महाशक्तियों से किसने? भारत ने। पूरी दुनिया में जहाँ भी कभी गलत चीज़ होती है उसके विरोध में हमेशा कौन खड़ा होता है? भारत और भारत की सेना। यूएनओ को कभी भी अगर शांति सेना की ज़रूरत पड़ी है तो हमेशा सेना किसने भेजी है? भारत ने। ठीक है, तो अफ्रीका में भारत का बहुत रोल रहा है अफ्रीका की हालत सुधारने में। इसीलिए आप देखते हो भारत का दुनिया में कोई भी दुश्मन नहीं है, सारे देशों से हमारे बहुत अच्छे रिलेशन रहते हैं। तो भारत कभी भी तटस्थ नहीं रहा है। भारत जो है उसने हर चीज़ में बढ़ चढ़ कर भागीदारी ली है, सिर्फ उसने युद्ध में तटस्थता दिखाई है। वो कभी भी युद्ध नहीं लड़ना चाहता, क्योंकि युद्ध से क्या होता है, लोग मरते हैं और देशों की गुलामी होती है। तो वो इस दोनों चीज़ों का विरोध करता है, साम्राज्यवाद का विरोध करता है। इसीलिए भारत जो है कभी भी युद्ध का सपोर्ट नहीं करता, पर अगर ज़रूरत पड़े तो भारत युद्ध करने से कतराता भी नहीं है। तो यही हमें बताना है इस पॉइंट में कि भारत की विदेश नीति तटस्थता की नीति बिल्कुल भी नहीं है। यद्यपि भारत की विदेश नीति का मुख्य आधार गुटनिरपेक्षता है, परंतु इसका अभिप्राय यह नहीं है कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बिल्कुल भी भाग नहीं लेता। वही जो मैंने अभी आपको समझा दिया सारा, वही लाइन लिखी है कि हाँ हम गुटनिरपेक्षता को फॉलो जरूर करते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कोई भागीदारी नहीं निभाते, हम तटस्थ नहीं बने रहते, हम हर चीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे यूएनओ हो, चाहे युद्ध हो, चाहे कुछ भी हो। हम लड़ाई को प्रमोट नहीं करते, पर जब भी किसी के अधिकार की बात आती है तो हम हमेशा राजनीति में भाग लेते हैं। भारत किसी भी गुट में शामिल न होने के कारण ठीक को ठीक और गलत को गलत कहने की नीति अपनाता है। यानी भारत ना तो यूएसएसआर के साथ मिला था, ना अमेरिका के साथ मिला था, ना वो नाटो का मेंबर है, तो वो अब किसी से नहीं दबता। ना ही ऐसा है कि वो उसे अमेरिका से दबकर रहना पड़े, ना ही ऐसा है उसे रूस से दबकर रहना पड़े। जब भी कोई देश गलत करता है तो भारत उसके खिलाफ बोल सकता है। भारत हमेशा सही को सही और गलत को गलत बताता है। पंडित नेहरू के शब्द आज भी सजीव हैं, जो उन्होंने लाइन कही थी वो आज तक महत्व रखती हैं। जहाँ स्वतंत्रता के लिए खतरा उपस्थित हो, न्याय की धमकी दी जाती हो अथवा जहाँ आक्रमण होता हो, वहाँ न तो हम तटस्थ रह सकते हैं और न ही तटस्थ रहेंगे। यानी जब भी किसी के अधिकार की बात आएगी, अन्याय की बात आएगी, किसी धमकी की बात आएगी या आक्रमण की बात आएगी, तो हम हमला ज़रूर करेंगे, हम वहाँ पे तटस्थ नहीं रहेंगे, चाहे वो हमारे ऊपर हमला हो या दुनिया में किसी भी देश के साथ गलत हो, तो हम उसका विरोध ज़रूर करेंगे। तो नेहरू ने ये बात कही थी अपनी गुटनिरपेक्षता की नीति में। उसने ये कहा था, गुटनिरपेक्षता अपनाकर हम ये नहीं कर रहे कि हम किसी भी चीज़ में भाग ही नहीं लेंगे, जब भी अन्याय होगा तो हम ज़रूर उसमें भाग लेंगे। तो ये सारी विशेषताएं हैं भारत की विदेश नीति की। ठीक है, ये आठों पॉइंट आपको अच्छे से याद रखने हैं, इनको अच्छे से समझना, हेडिंग्स को आप याद करना, और अगर किसी बच्चे ने चैप्टर वाली वीडियोस नहीं देखी है तो उनको ज़रूर देखना। मैंने आपको ये सारी चीज़ें वहाँ पे पढ़ा रखी हैं। तो अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो आप हमारी वीडियोस को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने सभी दोस्तों तक इन वीडियोस को शेयर ज़रूर करो।